कि जब आप किसी पोकेट मार को ट्रेन में पोकेट मारी करते हुए पकर लेंगे तो पोकेट मार इतना चालाख होता है कि वही जोर से चोर-चोर चिलाना शुरू कर देता है। वही कॉंग्रेस का नेता अगर फोन पे सेटिंग कर लें तो वह एडी जो है अपना रास्ता के इसे भूल जाती है। आंदोलनों और क्रान्तियों की भूमी साबित्ति वाई फूले की इस भूमी को नमन करता हूँ आपको प्रणाम करता हूँ। राथियों बिना किसी आपचारिक्ता के मैं सम्मानित मंच का अभिनंदन करते हुए। आप तमाम भारतिय रास्तिय कॉंग्रेस के एक-एक कारिकरताओं का, समर्थकों का, मतदाताओं का, देश के कोने-कोने में किसी भी माध्यम से इस कारिकरम से जुड़े हुए। कॉंग्रेस परिवार के एक-एक सदस्य को पार्टी की अस्थापना दिवस के मौके पर हार्दिक बधाई देता हूँ, आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों, यह हम सब के लिए बरे गर्व की बात है, कि देश की सबसे पहली और सबसे पुरानी राजनितिक दल, जो एक राजनितिक दल नहीं है, जिसने आज के भारत का नियू रखा है, उस पार्टी का हम अस्थापना दिवस मना रहे हैं, यह हमारे लिए गर्व की बात ह जब हम अपने पार्टी की अस्थापना दिवस मना रहे हैं, तो हमको कुछ बात अपने दिमाद में, अपने जहन में उतारने की जरूरत है, सबसे पहली बात यह है, कि जब हम नागपूर में यहां मना रहे हैं, तो जो लोग नागपूर को संग भूमी बनाना चाहते हैं, उनको हम चुनाउती देना चाहते हैं जब तक कॉंग्रेस पार्टी जिन्दा रहेगी जब तक इस देश में एक भी कॉंग्रेसी कार्यकरता जिन्दा रहेगा अपने रक्त के आखरी कतरे तक नागपूर को संग भूमी नहीं दिख्षा भूमी बना करके रखेगा इस बात को तो याद रखिएगा, कि जिस देश में हत्यारों का गाना गाया जा रहा है, उस देश में महात्मा गांधी पैदा हुए हैं, और महात्मा गांधी ने जिस पार्टी को बनाया है, जब तक वो पार्टी जिन्दा रहेगी, तब तक आप इंसान को इंसान से नहीं लड़ा सकते हैं हम बोलते रहेंगे रगुपति रागव राजा राम पतीत पावन सीता राम इश्वर अल्ला तेरो नाम सबको सन्मति दे भगवान हम यह तराना गाता रहेंगे इस बात को याद रखिएगा और जब आज हम पूरे देश को यह संदेश देना चाहते हैं भारतिय राष्ट हैं इतनी जोर से आवाज लगाईए कि यह आवाज नागपुर से दिल्ली तक पहुचनी चाहिए आप तयार हैं कि नहीं हम तयार हैं इस देश की जमहूरियत को बचाये रखने के लिए हम तयार हैं इस देश में कमर तोर महंगाई को समाप्त करने के लिए हम तयार हैं इस हम तयार हैं, आजाद देश में, आजादी की रक्षा के लिए हम तयार हैं, यह हमारा संकल्प है, और जब हम इस संकल्प को दुहरा रहे हैं, तो एक चुनावती भी हम लोगों को समझना परेगा भाईयों, चुनावती ये है कि आप मेंसे बहुत सारे लोगों को एक अनभव हुआ होगा कि जब आप किसी पोकेटमार को ट्रेन में पोकेटमारी करते हुए पकर लेंगे तो पोकेटमार इतना चालाख होता है कि वही जोर से चोड़ चोड़ चिलना शुरू कर देता है बोलियो होता है और नहीं होता है आज हमारे साथ इस देश की सबसे पुरानी पार्टी इस देश को आजादी दिलाने वाली पार्टी महात्मा गांधी की पार्टी पंडित जवाहरला नहरू सुवास चंद्रबोस मौलाना अबुलकलाम आजाद सरदार बल्लब भाई पतेल एनी बेसेंट सरोजनी नाइडू की पार्टी के साथ भी यही हो रहा है कि हमने चोड को चोडी करते हुए फिर से पकर लिया है हमने इनको चंगरेजों के साथ चाय पर चर्चा करते हुए देखा था तो जो चाय बेचने की बात करते थे हमने उनको देश बेचते हुए रंगे हाथ पकर लिया है और जब हमने उनको देश को रंगे हाथ बेचते हुए पकर लिया है तो पोकेटमार को जो पकर लिजेगा तो वो चोड़ चोड़ चिलनाने लगेगा वो कहते हैं कि कॉंग्रेस इस देश न भ्रस्ता चार ले करके आई एक सवाल हम पूछना चाहते हैं आज आप कॉंग्रेस के नेताओं के घड़ पे ED भेजते हैं पर सो जैसा हके पिताजी से वही कॉंग्रेस का नेता अगर फोन पे सेटिंग कर ले तो वो ED जो है अपना रास देश के आम लोगों के नजर में बदनाम किया गया है और देश के आम लोगों के नजर में इसलिए बदनाम किया गया है कि अगर आप कॉंग्रेस के परती अपनी भावना छोड़ देंगे तो देश में कोई आपकी बात करने वाला नहीं रहेगा इस बात को याद रखिएगा इसलिए इस मंच से मैं आप तमाम लोगों से एक बात की अपील करना चाहता हूं कि हे कॉंग्रेस के कार करता हूं जब आप चाय की दुकान पर बैठते हैं जब आप ट्रेन से यात्रा करते हैं जब आप बसों में चलते हैं जब आप खेतों में चर्चा करते हैं दफ्रत दफ्तरों में चर्चा करते हैं तो एक बात को याद रखिएगा एक बात को याद रखिएगा कि सामने वाला जब आपको जलील करता है न तो वो आपको जलील करने से पहले अपने मावाब को जलील कर रहा होता है अपने पूरवजों को जलील कर रहा होता है क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी इस देश का इतिहास है बरतमान है और इस देश की आम आवाम का भविस्थ है यह बात हमको समझना परेगा हमको समझना परेगा कि कॉंग्रेस पार्टी अंग्रेजों से लड़कर के इस देश को आजादी दिलाई आजाद भारत में पहली वार ऐसा हुआ कि दलीतों को और ब्राह्मनों को बराबरी का वोट का अधिकार मिला आजाद भारत में पहली वार ऐसा हुआ कि महिलाओं और पुर्षों को बरावरी का वोट का अधिकार मिला आजाद भारत में पहली वार ऐसा हुआ कि राजे राजवारा का वोट भी एक और नाली में उतर करके गटर साफ करने वाले का भी वोट एक ऐसा भारतिय राष्ट ये कॉंग्रेस अस्थापित करके आई मैं कहता हूँ कि जिस पंडी जवाला नहरू को लोग आज संसद में खड़ा हो करके गालियां देते हैं याद रखना मरे दोस्त अगर पंडी जवाला नहरू नहीं होते तो जूट ही सही तुम ये बात आज बोल नहीं पाते कि एक चाय बेचने वाला भी देश का पढ़ान मंतरी बन सकता है कॉंग्रेस का इतिहास ये है कि हम इस देश की आम आवाम के लिए लड़े थे लड़े हैं और लड़ेंगे इसलिए मान लिया मलिकार जुन खारगे साहब अपने पचास साल के राजनितिक इतिहास में एक कॉंग्रेस के आम कारिकरता से भारतिये राश्टिये कॉंग्रेस के राश्टिया अध्यक्ष बने हैं ये है कॉंग्रेस पार्टी का लोगतांत्रिक इतिहास ये है इस देश का इतिहास इसलिए आप तमाम कारकरताओं से मैं अपील करना चाहता हूँ कि आज जो देश की हालत है जिस तरीके से किसान आत्म हत्या कर रहे हैं जिस तरीके से हर घंटे नौजवान आत्म हत्या कर रहा है इसलिए हम कोई संकल्प के साथ चलना परेगा कि ये हमारी कॉंग्रेस है हम सब की कॉंग्रेस है या हमारा देश है हम सब का देश है और इसको बचाने के लिए अपने सरीर के आखरे खून के बून तक हमको संघर्स करना परेगा तो आप बताईए चुनावी हार जीत अपनी जगह पे है देश बचाने के लिए संबिधान बचाने के लिए सब को सिख्षा के लिए सब को काम के लिए आप तयार है कि नहीं है अगर आप तयार है तो आखरी बात बोल करके मैं अपनी बात को खत्म करूंगा हमारी रगों में उन पूरवजों का खून बहता है जिन्होंने इस देश को अंग्रेजों की 200 साल की गुलामी से आजादी दिलाई थी जब हमारे पुर्खे अंग्रेजों की टेंक के से नहीं डरे जब हमारे पुर्खे बलिदानियों का इतिहास बनाया जब हमारे पुर्खे फांसी के फंदे को हस्ते हस्ते चूम लिया तो तुम एक बात जान लो भाई तुमारा जो फ्रंटल और्गनाईजेशन है न ED और CBI उससे हम घड़िघंट नहीं डरने वाले हैं आप लोग डरने वाले हैं क्या तो इस देश की बचाने की लडाई में सब को सिख्षा के लिए सब को काम के लिए और इस देश के हर आवाम को बरावर के आत्म सम्मान के लिए आप संघर्स करेंगे क्रेंगे अगर हम पूरी तरह से संघर्स करेंगे तो आखरी अपील के साथ आखरी बात के साथ अपनी बात खत्म करता हूँ की कहते हैं की कैसे आकास میں सुराख नहीं हो सकता एक पत्थर तो तबियस से उचालो यारो अगर कॉंग्रेस का एक एक कारिकरता आज भी गांधी को अपने दिलों में बसा करके सरकों पर निकल जाए तो इनको हम सिर्फ हडाएंगे नहीं बलकि एक नए भारत का भारत के सपने का निर्मान करेंगे इनी सब्दों के साथ एक बार पुना अपने पूरे नत्रित को धन्यवाद अदा करते हुए और हमारे नेतामुकुल जी को धन्यवाद अदा करते हुए आप सब का धन्यवाद अदा करते हुए अपनी बात को खत्म करूंगा शुक्रिया, इनकलाब जिन्दावाद, जै हिंद, जै भारत, जै कॉंग्रेस